फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR saini, KR EDUCATION पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यहां पे एक भाई ने जो है बहुत ही शानदार comment किया है और इसके अंदर ये सभी के काम की बात है दोस्तों कि यहाँ पे इस भाई ने लिखा है कि हेलो सर, अगर कोई जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट पोस्ट से भर्ती होता है और प्रमोशन पाकर वह ऑफिस सुपरिटेंडेंट बन जाता है और वह on request zonal transfer लेता है, तो क्या उससे अब junior clerk cum typist post पर काम करना पड़ेगा या फिर ऑफिस सुपरिटेंडेंट ही रह, रहता है, केवल Seniority लॉस होती है? Please reply. तो देखिए दोस्तों, ये जो है comment सभी भाइयों के काम का है, चाहे वो जो है CTI बन जाए, ss बन जाए, स्टेशन मास्टर हो या किसी भी पोस्ट पे हो, ग्रुप सी और ग्रुप डी की किसी भी पोस्ट पे आप हो, तो आपके लिए ये वीडियो जो है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला दोस्तों। इसके अंदर जो है मैं आप सभी के इस भाई का जो डाउट है इसको तो मैं क्लियर करूंगा ही करूंगा, साथ में जो है यहाँ पे देखिए ये भी बहुत सारे कॉमन डाउट्स है आप सभी लोगों के कि क्या ss बनने के बाद में फिर से एसएम आरआर में ड्यूटी करनी होगी क्या, या जो है CTI बन जाता है तो फिर से उसको TC बना दिया जाता है क्या Transfer के बाद में। Transfer लेकर कहीं अपन जो है गलती तो नहीं कर रहे हैं, Transfer लेने का सही टाइम क्या होता है, कितने साल में अपना जो है Transfer हो जाए तो सही रहता है, और इतने साल के बाद में अगर Transfer लेते हैं तो अपने को क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, और अपने को जो है सोच समझ के Transfer के बारे में सोचना चाहिए। और Transfer से जो है Salary कम हो जाती है क्या, इन सभी जो आपके डाउट है इनको वन बाय वन में कंप्लीटली इस वीडियो में क्लियर करूंगा दोस्तों। वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को जो like कीजिए, दोस्तों के साथ share कीजिए, साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को suscribe जरूर कीजिए दोस्तों। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले देख लेते हैं अपने यहाँ पे Transfer होते कितने टाइप के हैं। तो आप सभी लोगों को पता है जैसे कि Transfer यहाँ पे जो है तीन टाइप के होते हैं मेनली, बाकी तो और स्पेशल केस पे Transfer वगैरह और भी होते हैं, लेकिन मेनली जो है ये तीन Transfer आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो देखिए on request transfer जो होता है, जिसमें आप जो है यहाँ पे किसी भी जैसे कि डिवीज़न में हो, एक तो ये भी दो टाइप का होता है, एक तो inter division होता है, एक inter railway होता है। inter division में आप एक ही जोन में रहोगे, यानी एक ही जोन के एक, एक दूसरे डिवीजन से, यानी कि मान लेते हैं कि अजमेर, अजमेर जोन में हो और इसमें बीकानेर और जोधपुर दो डिवीजन है, तो ये आपस में अगर आप इस डिवीजन से on request लगा के इसमें जा रहे हो तो इसको inter division बोल देते हैं। और inter railway का मतलब ये हो गया कि ये जो है RRB आपका अजमेर है, दूसरी तरफ RRB जो है कोई चेन्नई का है, तो इसमें अगर आप जा रहे हो या यहाँ से आ रहे हो तो उसको बोलते हैं inter railway transfer. तो on request transfer में होता है कि आप on request transfer inter division के मामले में आप कभी भी लगा सकते हो, टाइम की कोई बाउंडेशन नहीं है। और आप जो है inter railway के लिए अगर आप on request transfer डालना चाह रहे हो तो उसके लिए पाँच साल की यहाँ पे बाउंडेशन है, कहीं कहीं जगह दस साल भी लग सक लगा सकते हैं, या वहाँ के जो जोनल Railway जो है उनके ऊपर डिपेंड करता है। जन मेनली बाकी यहाँ जो है पाँच साल के आपकी जो बाउंडेशन होती है उसके बाद में आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद में कोई गारंटी नहीं है कब हो, पाँच साल भी लग जाए, दस साल भी लग जाए, पंद्रह साल भी लग जाए, बीस साल भी लग जाए। On request transfer में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है दोस्तों। तो यहाँ पे ये गया। दूसरा होता है स्पाउस बेस्ड Transfer पे, आपका स्पाउस जो है, आपका हस्बैंड या वाइफ जो भी है वो गवर्नमेंट जॉब में है, तो उस बेस पे आप Transfer ले सकते हो। ये विद इन सिक्स मंथ में आपका यहाँ पे Transfer हो जाता है, ये फास्ट Transfer होने वाला है।
इसके बाद दोस्तों mutual transfer होता है, जिसमें बंदे के बदले बंदा दिया जाता है। ये inter railway भी हो सकता है, inter division भी हो सकता है, ये भी inter railway inter division हो सकता है। यहाँ पे बंदे के बदले बंदा दिया जाता है। अब देखिए दोस्तों इसमें seniority लॉस क्या होते हैं, on request transfer अगर आप लगाते हो, सपोज that जैसे कि मैं अपनी खुद की लेता हूँ, मैं बीकानेर डिवीजन में था और पाँच साल मैंने वहाँ पे ड्यूटी की और पाँच साल के बाद में जब मैं Transfer लेके यहाँ पे जयपुर में आ गया, मैंने ऑन रिक्वेस्ट भी लगा रखी थी, स्पाउस बेस भी लगा रखा था, तो स्पाउस बेस्ड जो Transfer है वो मेरा जल्दी हो गया था। बाकी on request transfer भी जो है थोड़ा टाइम बाद हो जाता है, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम लगता है। अब देखिए on request transfer अगर आप आते हो कहीं inter railway हो चाहे inter division हो, तो आपकी जो है यहाँ पे seniority लॉस हो जाती है। चाहे आप वहाँ पे ss थे, यानी चाहे छियालीस सौ ग्रेड में थे आप, या अड़तालीस सौ में थे या चौवन सौ में थे, अगर आप on request transfer लेके या स्पाउस बेस्ड Transfer दोनों में ही seniority लॉस होगी। अगर आप आते हो inter division हो चाहे inter railway transfer हो, उसमें आपकी seniority लॉस हो जाएगी। उस डिवीजन में जब आप जा रहे हो तो सबसे बॉटम में, चाहे जो है आपसे पाँच दिन पहले किसी बंदे ने वहाँ पे ज्वाइन किया हो, एकदम फ्रेश बंदा हो, और आपकी सर्विस यहाँ पे चाहे बीस साल की हो गई हो चाहे तीस साल की हो गई हो, आप इससे जूनियर ही जाओगे। यानी कि अगर वहाँ पे अगर दो पोस्ट होगी आरजी और एलआर की, तो आपको एलआर में रखा जाएगा और वो आपसे सीनियर तो उसको आरजी में रखा जाएगा। तो दोस्तों इतनी एज अवस्था में इतनी मतलब आप जो है पंद्रह बीस साल की नौकरी में काफ़ी एजेड हो जाता है, तो उस केस में आप जो है एलआर की नौकरी जब करते हो, अलग अलग स्टेशनों पर जाते हो, जो कि एकदम फ्रेश बंदा करता है, तो उसमें थोड़ा सा ऐसे अजीब सा लगता है। तो ये जो है यहाँ पे बहुत बड़ा एक तो माइनस पॉइंट है कि आपको जो पंद्रह बीस साल बाद में अगर आप Transfer लेते हो तो ये बहुत बड़ा नुकसानदायक है। इससे अच्छा तो आप जो है जिस डिवीज़न में जिस जोन में हो, क्योंकि बीस साल की नौकरी के बाद में नौकरी बचती कितनी, दस पंद्रह साल की मुश्किल से बचती है, तो वो नौकरी आप वहीं करके आए तो ठीक रहेगा। इसके बाद में चाहे वो CTI बन गए हो, चीफ CTI बन गए हो, अगर वो Transfer लेके आ रहा है तो उसको TC की जॉब करनी होगी। TC की जॉब इनिशियल कहने का मतलब सीधा सीधा यह है कि आप जिस जॉब में भर्ती होते हो, जिस ग्रेड में भर्ती होते हो, चाहे आप अट्ठाईस सौ में भर्ती हो, चाहे आप चौबीस सौ में भर्ती हुए, चाहे दो हज़ार ग्रेड में भर्ती हुए, अगर और प्रमोशन पाके मान लेते हैं कि आपने जो यहाँ पे अट्ठाईस सौ से आपने जो है बयालीस सौ छियालीस सौ ले लिया है, लेकिन आप आपका जब Transfer होगा, ये इन दोनों केस में बता रहा हूँ, on request transfer में, स्पाउस बेस्ड Transfer में, तो आपको वहाँ पे इनिशियल ग्रेड पे जिस ग्रेड पे आप लगे थे उसी ग्रेड पे आपको जॉब ज्वाइन करनी होगी, वही काम आपका करना होगा। तो ये जो भाई ने comment किया था उसका जवाब अपना ये है कि भाई अगर आप जो है यहाँ पे ये बन जाते हो, वहाँ पे ऑफिस सुपरिटेंडेंट बन जाते हो और आपका Transfer हो जाता है, तो आपको फिर से जो है यहाँ पे clerk, junior clerk cum typist वाला काम ही करना होगा। तो ये हो गई एक बात, ये आपको क्लियर हो गई होगी कि अपने को जो है इनिशियल ग्रेड में यहाँ पे जाना होगा। ss भी बन जाएगा, एसएम बिल्कुल Transfer अगर लेता है ऑन रिक्वेस्ट या स्पाउस बेस पे तो इसको एसएम एलआर बना दिया जाता है या आरजी बना दिया, सबसे बॉटम में रहेगा दोस्तों। और जो ss यहाँ था उसको वापस वहाँ पे दस पंद्रह साल लगे जाएंगे ss बनने में।
उसी प्रकार CTI का मैंने बताया आपको TC बनना पड़ेगा, या फिर जो ऑफिस सुपरिटेंडेंट है तो वो जो है जूनियर क्लर्क कम टाइप बनेगा, या फिर जो है आपका जो है जैसे कि अकाउंट असिस्टेंट वगैरह है। कहने का मतलब कोई भी सीधा सीधा ऐसा है कि आपको इनिशियल ग्रेड में आपको जाना पड़ेगा। और Transfer लेके कहीं गलती तो नहीं कर। देखिए दोस्तों यहाँ पे Transfer का ऐसा है, एक होम सिकनेस होती है यहाँ पे, हालांकि अपनी Seniority लॉस होती है, लेकिन जिनको घर के पास नौकरी करनी होती है तो वो Transfer लेते ही लेते हैं, चाहे इनको जो है पंद्रह साल हो जाए, बीस बीस साल हो जाए कि नौकरी के बाद भी वो Transfer ले लेते हैं। मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ, पिछले पाँच साल में कई लोगों को देखा हूँ जो कि दोस्तों मेल एक्सप्रेस के ड्राइवर थे और उन्होंने यहाँ पे Transfer लेके आए हैं inter railway inter division, और वो आज जो है यहाँ पे असिस्टेंट, एकदम सीनियर असिस्टेंट भी नहीं दोस्तों, असिस्टेंट जो होता है alp, असिस्टेंट loco pilot, उसके रूप में यहाँ काम कर रहे हैं। एक आप अंदाज़ा लगा सकते हो, मेल एक्सप्रेस का ड्राइवर यहाँ पे असिस्टेंट की नौकरी कर रहा है। बहुत बड़ी बात है दोस्तों ये कि एकदम इनिशियल आप जो है वहाँ पे वापस उसी जो जिस दौर से गुजर के आया आप उस दौर में वापस जा रहे हो। तो कहने का मतलब फिर यहाँ असिस्टेंट से वो L P senior L P बनेगा, फिर गुड्स का बनेगा, तो इस हिसाब से उसके प्रमोशन होते होते कई साल लग जाएंगे और हो सके तो वो मेल एक्सप्रेस का ड्राइवर बन भी नहीं पाए, उससे पहले ही वो Transfer वो मतलब रिटायर्ड हो जाए। तो कहने का मतलब यहाँ पे दोस्तों, लेकिन वही घर वाली बात होती है कि घर के नज़दीक आने में लोग इतना सेक्रीफाइस कर देते हैं। अब बात ये आती है कि अपना जो Transfer होता है वो कितने साल में हो जाए तो ठीक रहता है। तो देखिए दोस्तों मेरे हिसाब से जो है पाँच से सात साल में अगर आपका Transfer हो जाता है तो ये सबसे best माना जाता है, इसमें बहुत बड़ा नुकसान नहीं होता है। क्योंकि पाँच से जैसे मेरा पाँच साल में यहाँ पे Transfer हो गया था तो मैं वहाँ भी एस एम था और यहाँ भी एस एम तो एस एम हूँ, वहाँ मेरे को प्रमोशन वगैरह नहीं मिला था फिलहाल। तो अगर मैं ss बन जाता तो थोड़ा मेरे को यहाँ पर नुकसान हो सकता था, लेकिन मैं एस एम हूँ तो वहाँ पर भी एस एम था, यहाँ भी एस एम हूँ। लेकिन ये एक ये नुकसान रहा कि जैसे कि मेरे साथ के हमारे बैच के जो कई लोग यहाँ पे पहले से ऑलरेडी जयपुर डिवीजन में थे, तो वो जो है अब ss बनने वाले हैं और हम जो है अभी हमें बहुत टाइम लग जाएगा यहाँ पे, कम से कम पाँच से दस साल यहाँ पे लग जाएंगे आराम से ss बनने में। तो इस प्रकार हम जो है पाँच सात साल बाद में उनके ss बनेंगे और वो जो है हमारे साथ के लड़के अभी ss बन जाएंगे। और दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे जो नई भर्ती आई थी उसमें जिन लोगों ने यहाँ जनवरी में ज्वाइन कर लिया था और हम यहाँ फरवरी में आए थे, तो देखिए दोस्तों हमारी पाँच साल की जो नौकरी है वो एकदम लैप्स हो गई और जो जनवरी में ज्वाइन की है मैं उससे जूनियर रहूँगा, जो जनवरी में ज्वाइन की है मैं उससे जूनियर रहूँगा। तो ये नुकसान आपको यहाँ पे उठाना पड़ेगा। इसके इस, इसलिए फिर भी दोस्तों अगर पाँच साल में हो जाता है तो अपने को इतना वो नहीं होता है, अपन जैसे एल आर आर जी किसी भी ड्यूटी में करने के लिए सूटेबल होते हैं, एकदम फिट तरीके से होते हैं। इसके बाद दोस्तों एक Transfer होता है mutual transfer. तो देखिए mutual transfer के अंदर क्या होता है दोस्तों, म्यूचुअल में आप अगर जैसे ss बन गए छियालीस सौ ग्रेड में और आप किसी छियालीस सौ ग्रेड वाले से ही म्यूचुअल करोगे तो आपको जो है यहाँ पे छियालीस सौ ही ग्रेड यहाँ पे मिल, मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों अगर आप छियालीस सौ में हो और आपको बयालीस सौ वाले से म्यूचुअल करना है तो देखिए ये जो छियालीस सौ वाला है इसको ये बयालीस सौ वाले की जो Seniority है उस डिवीजन के अंदर, ये जिस नंबर पे है Seniority के अंदर वो इसको मिल जाएगी। लेकिन ये जो बयालीस सौ वाला अगर छियालीस सौ वाले की जगह जाएगा तो ये एकदम बॉटम में जाएगा, यानी इसको कोई फ़ायदा नहीं होगा, एकदम नुकसान होगा Transfer लेने में। और ये जो है इसको भी हालांकि होगा नुकसान ही, लेकिन इसको इसकी Seniority मिल जाएगी जूनियर वाले को। तो mutual transfer में होता क्या है, एक सीनियर बंदा है और एक जूनियर बंदा है, तो सीनियर बंदे को तो जो जूनियर की Seniority है उस डिवीजन में वो मिल जाती है और जूनियर वाले को जो है सीनियर वाले की Seniority नहीं मिलती है, ये एकदम बॉटम Seniority में जाता है। तो इसमें एक थोड़ा सा चांस होता है सीनियर वालों को कि उसकी कुछ साल की Seniority यहाँ पे बच सकती है, थोड़ा सा फायदा हो सकता है। बाकी इन दोनों केस में आपको बॉटम में जाना होगा, एकदम इनिशियली एक जैसे शुरुआत करते हैं वैसे करना होगा। अब ये तो चलो Seniority विनियरिटी की तो कोई बात इतना लफड़ा नहीं है, क्योंकि स्टेशन मास्टर वगैरह या tt जैसे सीटें बन जाते हैं तो उनके तो क्लास गाड़ियों की स्लीपर एसी वगैरह अलग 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 हो जाती है, लेकिन स्टेशन मास्टर और ss वगैरह तो जो है काम सेम ही करते हैं। अब बात मोटी बात जो आती है वो आती है कि सर Salary Salary भी कम होती है क्या? तो देखिए यहाँ पे जो है Salary में बिल्कुल भी कोई Effect नहीं पड़ता है। Salary आपकी जिस चाहे छियालीस सौ ग्रेड से Transfer होकर आ रहे हो तो छियालीस सौ ग्रेड में वहाँ जो Salary थी वही रहेगी, Salary में एक पैसा भी कम आपका यहाँ पे नहीं होगा। और साथ ही जो दोस्तों हाँ थोड़ा सा ये हो सकता है कि मान ले कि मैं बीकानेर डिवीज़न था तो वहाँ अगर मैं ss बन जाता तो मेरे को यहाँ पे प्रमोशन मिल जाता और चौवालीस हज़ार नौ सौ मेरी बेसिक हो जाती जो कि इकतालीस हज़ार सौ मेरी अभी ऑलरेडी है। तो यहाँ पे अगर अभी रिसेंटली ss बनता, हालांकि रिसेंटली बनता नहीं लेकिन एक दो साल में बनता, तब तक तो बयालीस तैंतालीस हज़ार वैसे ही हमारी जो है बेसिक यहाँ पे हो जाएगी और एक इंक्रीमेंट का यहाँ पे फ़ायदा होता। तो दोस्तों एक इंक्रीमेंट का तो वैसे भी हर दस साल पे जो है आप अगर दस साल की सर्विस करते हो तो एक इंक्रीमेंट का फ़ायदा तो वैसे भी आपको मिल जाता है। तो एक मेरे को एक एम के तहत अपने को यहाँ पे इंक्रीमेंट मिल जाएगा, तो वो जो है Salary में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, Salary के हिसाब से आप जो है बिल्कुल बेफिक्र रहिए। तो ये इतनी सारी जो है Transfer को लेके जो क्वेरीज थी आपकी, फिर भी अगर आपके मन में कोई क्वेरीज बची हो तो आप comment ज़रूर कीजिए, मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और मैंने अपनी तरफ से ही जो है आपको ये इसके बारे में जानकारी देने की कोशिश की है। आई होप जानकारी आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रही हो। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कीजिए, share कीजिए। Thank you.